नमस्कार दोस्तों, हाजीपुर सुगौली रेल यात्रियों के लिए एक और अच्छी खबर आ चुकी है। आपको बता दें कि हाजीपुर सुगौली रेल लाइन के लिए जो है 2024 का लक्ष्य रखा गया है केसरिया तक पूरा करने का। लेकिन उसके अलावा भी एक और बड़ी update आ चुकी है, आपको आगे हम वीडियो में बताएंगे। वीडियो पर आप जो है बने रहिएगा और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना प्लीज़ ना भूलिएगा, क्योंकि हाजीपुर सुगौली रेल लाइन का कोई update जो है आपसे ना छूटे। सब्सक्राइब करके रहिएगा तो update आपको मिलता रहेगा। सामने जो है स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रहा है कि वैशाली और देवरिया कोठी के बीच में मार्च 2023 से ट्रेन परिचालन शुरू हो सकता है। रेलवे ने यह जो है कहा है कि 23 से जो है देवरिया कोठी के बीच जो है ट्रेनें चलना शुरू हो जाएंगी। तो ऐसे आपको बता दें कि वैशाली तक पहले से ट्रैक क्लियर है और ट्रेन चल रही है। तो इस तरह से देखा जाए तो हाजीपुर से जो है देवरिया के बीच में 23 तक जो है ट्रेनें शुरू हो जाएंगी, मार्च के जो है लक्ष्य रखा गया। सबसे बड़ी जो समस्या है इस रेल रूट में वह है रेल अंडर ब्रिज और उसके अलावा जो है बड़े बड़े जो पुलिया बन रहे हैं, तो यह जो है एक बड़ा प्रॉब्लम है। लेकिन जो है रेलवे इसके बारे में जो है निपटाने का व्यवस्था कर चुका है। सामने आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है कि जो है इस रेलखंड में पंद्रह जो है जो है पुल पड़ेंगे और पांच रोड अंडर ब्रिज, और इसका निर्माण कार्य का जो है टेंडर जारी कर दिया गया। और इसमें आपको बता दें कि जो लागत की बात कही गई है तो अंठावन करोड़ छप्पन लाख रुपए लगेंगे। मैं आपको बता दूं कि जो रोड अंडर ब्रिज है और उसके अलावा जो पुलिया है, तो आपको बता दूं देवरिया कोठी और वैशाली के बीच में जो है यही बाकी है रोड अंडर ब्रिज और पुलिया, तो इसका भी जो है टेंडर जारी कर दिया। तो अब ऐसा लगने लगा है कि यह बात सत्य है कि जो 2023 के जो लास्ट तक जो है या मार्च तक जो है ट्रेनें शुरू हो सकती हैं। तो आपकी क्या राय है हमें कमेंट करके बताइएगा। मिलेंगे हम अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।